जब कभी भी आप अपने Google Chrome ब्राउज़र से या फिर अपने डिवाइस की किसी भी एक डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र से किसी भी वेबसाइट पे लॉगिन करते हैं, चाहे मान लीजिए कि वो बैंकिंग सेक्टर की हो, सोशल मीडिया हो या फिर कोई शॉपिंग वेबसाइट हो, तो वहाँ पे आपको ये ऑप्शन देखने को मिलता है कि password सेव आपको करना है या फिर नहीं। Password are save in your Google account so that you can use them on any device. ठीक है, तो आपको ये अगर सेव करना होता है तो आप सेव पे क्लिक करते हैं और नहीं तो नेवर पे। लेकिन जब आप सेव पे क्लिक करते हैं तो क्या आपको मालूम है कि वो सेव password को आप कैसे देख सकते हैं? अगर नहीं मालूम तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने Google Chrome ब्राउज़र में या फिर गूगल के अकाउंट में किसी भी सेव password को कैसे देख सकते हैं। ठीक है, तो video को अंत तक देखते रहिए। चलिए शुरू करते हैं। जब भी आप Google Chrome ओपन करेंगे तो यहाँ पे ये आपको थ्री डॉट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको सेटिंग नज़र आ रही है, ये ऑप्शन पे आप टैप करेंगे। ठीक है, यहाँ पे आपको ये password का सेक्शन दिखाई दे रहा है, इस पे आप क्लिक करेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे आपके गूगल के अकाउंट में जितनी भी password सेव है वो टोटल की टोटल आपको यहाँ पे दिखाई देगी। अब अगर मान लेते हैं कि अगर मुझे किसी भी एक अकाउंट का password चेक करना है, जैसे कि ये अमेज़ोन वाला हुआ, ठीक है, तो इस पर मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पे ये आइज़ का यहाँ पे आपको आइकन दिखाई दे रहा है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको अपने लॉक स्क्रीन का password डालना होगा। जैसे ही password डालेंगे आपको यहाँ पे दिखाई देगा कि आपके अकाउंट का password क्या है।
ये ब्लैक स्क्रीन आपको अभी इसलिए दिखाई दे रही है क्योंकि ऐसी चीज़ों में जो कि मतलब आपके password हो या फिर ईमेल आईडी हो, कोई भी आपका पर्सनल डेटा हो, वहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डर काम नहीं करता है।
ठीक है, यही सेम तरीके से आप अपने वेब ब्राउज़र मतलब कि कंप्यूटर के वेब पे भी चेक कर सकते हैं अपना सेव password गूगल का, और अपने मोबाइल में भी ऐसे ही चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो बस फिलहाल की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये video पसंद आती है तो video को like करें, comment करें, share करें, channel को subscribe करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।